कि है अगें वेल्कम टो माई यूट्यूब चैनल सिविल एट होम तो दोस्तों आज के लिए मैं आज की जो आपके लिए डेफिनिशन लाया हूं उसका नाम है ब्रेटलनेस आगरी ब्रेटलनेस होता क्या है आज मैं इसको पूरा डिफाइन करने वाला हूं सबसे इसी वे में आपके लिए तो बिना किसी दिए कि मैं आपको जल्दे से इसकी डेफिनिशन बताता हूँ सबसे इजी वे में तो पहले हम देख लेते हैं बुक की की एकडिंग इसकी डेफिनिशन क्या होती है तो देखे इसके इसकी नचिए ब्रेटलनेस होती है वह उती है एक म hematet a Gleich- gadget is said to be brittle when it cannot be drawn out by tension to smaller section ये देखे ये वाली लाइन सबसे important है cannot be drawn out by tension to smaller section सबसे पहली बात इस tension क्या होती है tension point इसी होता है जब opposite direction में equal force लगता है उसे हम क्या कहते हैं tension force कहते हैं को इसे वाली figure में दीख रहा है करे tension force कैसे लगाते हैं इसमें कोई भी deformation नहीं होता है कोई भी elongation नहीं होता है brittle material में मतलब क्या होता है जब भी Br Recogn beauty ल में टेशल फ्वाइल हो जाता है तो उसमें बिना किसी deformation के वह तो तूट जाता है या structure हो जाता है उसके अंदर आगे कि जो notes points हैं उनको देख लीजिए तो आपको बिल्कुल clear हो जागा कि Brittleness होती क्या है क्या difference होता है Brittleness और ductility में यह भी आपको clear हो जागा तो notes points देखते हैं इसके क्या है सबसे easy way में देखे किसके notes points जो है वो यह है कि in brittle material failure take place under without significant deformation जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी इसमें failure होता है without significant deformation जब भी है आप देखांगे जो ductile material का failure होता है वो कैसा होता है large deformation उसके अंदर होता है लेकिन इसमें कोई deformation नहीं होता आप इसमें load लगाएंगे तो इसमें कोई deformation आपको नहीं देखा का fracture से फैल यह सदन टूर जाएगा यह देखिए next point में क्या करा है brittle fracture take place without watering मतलब यह कोई भी आपको watering नहीं देगा यह एकदम से ही टूर जागा suddenly break हो जाएगा या फिर यह suddenly fail हो जाएगा आपको गर डेक्टिलीटी की definition देखने देखनी हैं तो आप मेरे description में देख सकते हैं हमाँ पर मैंने डेक्टिलीटी की भी definition का link दिया है और elasticity की definition का भी link दिया है और दोस्तों आपको किसी भी definition की requirement है तो प्लीज आप मुझे comment box में लिखकर जरूर बताइए और दोस्तों आप मेरे channel को जरूर सब्सक्राइब और शेर कीजिए क्योंकि सबसे ज़्यादा कि यूनिक information और यूनिक knowledge आपको civil engineering की यहीं पर आकर मिलेगी तो दोस्तों अगला नौट पॉइंट देखते क्या है ordinary glass इजे आइडल ब्रिटल material यह सबसे important बात है किसी भी exam में question आए तो याद रखें जो ordinary glass हमारा होता है वो आइडल ब्रिटल material होता है उसमें आप 10 से लोड रखाएंगे उसमें 0 deformation होगा और वो break कर जाएगा ठीक है दोस्तों यहां पर आपको notes points के लिए रहूंगे जरूर क्याकर notes points होते हैं ठीक है दोस्तों कि अब मैं आपको इसके कुछ example से दिखा देता हूं इसके है क्या क्या example example brittle metal का टारन हाई carbon हाई carbon इसीड मतलब होती है यह यह इस टेंद बार जो हमारे होती है थीक है दोस्तों हाई यह इस्टेंट इफोर्मिशन बार होती है concrete बीजी के इंग सापल है कंक्रीट भी कोई समझे माई होगी तो पैट चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को ठीक है दोस्तों थेंक यू फोर वोचिंग माई वीडियो एंड इस्टें होम एंड इस्टें सेब शेयर और सब्सक्राइब फॉर इनोबिटिव सेविल इंजिनेरिंग सेंड और फीडबैक इन दिसीमेल आड़ी और आपकी कोई भी रिक्वाइरमेंट है प्लीज आप मुझे मेल कर सकते हैं किसी भी अपडेट के लिए सिविल इंजिनेरिंग एक्जाम की आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर क झाल